हम एक क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहे हैं और सामने क्वेश्चन विजुअल है, बैलेंस शीट के नीचे थोड़ा लिखा हुआ जरूर है, लेकिन फिर मैं कोशिश करूंगा जैसे जैसे क्वेश्चन होगा इस क्वेश्चन को मैं एडजस्ट करता जाऊंगा। जिनके पास किताब है, किताब में क्वेश्चन नंबर गिवन है। हाँ, हो सकता है मे भी कुछ बच्चों की किताब में ना हो, तो मैंने सामने ऑलरेडी क्वेश्चन डिस्प्ले कर दिया, उसके अकॉर्डिंग लेके चलेंगे सारा हम। सर इसके अंदर क्या सीखने वाले हैं, और थोड़ा सा एडजस्टमेंट पीपीटी का है और एक एडजस्टमेंट इंपॉर्टेंट है जो कि हम करने वाले हैं इस सवाल के अंदर। क्या कहता है सर, सबसे पहले, सबसे पहली बात करता है कैपिटल दे रखा है आपको एक लाख रुपए। तो इस साइड में सबसे पहले लिखने जा रहा हूं कैपिटल, आप भी फॉर्मेट जैसे बना लिया होगा आपने, एक लाख रुपए। प्लांट एंड मशीनरी कहता है आपका seventy eight thousand. Important point, plant and machinery seventy eight thousand. इसके बाद कहता है फर्नीचर सर दो हजार का है, थोड़ा गैप देके फर्नीचर दो हजार रुपए, इस पे तो काफी एडजस्टमेंट है। परचेज एंड सेल्स, आपका परचेज छह हजार है। सबसे पहले to opening stock, to purchase, sir purchase जो दे रखा है साठ हजार है, और बाय सेल्स, और सेल्स इस सवाल में देखें तो कितने का, एक लाख सत्ताईस हजार। आगे देखा जाए तो रिटर्न, रिटर्न की बात करें एक हजार सात सौ पचास, तो सर यहां से जो रिटर्न होगा ना, अब मुझे बताइए परचेज रिटर्न और ध्यान दीजिए सेल्स रिटर्न, परचेज रिटर्न और सेल्स रिटर्न। यहां ये तो नहीं बताया सवाल में कि आपका परचेज रिटर्न है कि सेल्स रिटर्न, जस्ट इसने एक वर्ड बोल दिया रिटर्न, नहीं पता परचेज रिटर्न। तो अब आपको देखना पड़ेगा जो डेबिट में है ना, जो डेबिट वाला है हमारा, दैट इज हमारा क्या होगा सर, ये सेल्स रिटर्न, और जो क्रेडिट वाला होगा वो परचेज रिटर्न। रिटर्न के केस में इनका ना साइड उल्टा हो जाता है। तो डेबिट वाला हमारा क्या है sir, purchase return, that is one thousand rupees, और क्रेडिट वाला सेल्स रिटर्न है that is seven fifty rupees. One thousand debit वाला, हाँ मैंने उल्टा लिख दिया यहाँ पे, डेबिट वाला सेल्स रिटर्न, तो ये है हमारा एक हजार और ये सात सौ पचास। आगे आ जाते हैं स्टॉक, तो स्टॉक आपको देता है तीस हजार का, मैंने स्टॉक लिख दिया। स्टॉक के बाद बात करते हैं डिस्काउंट। अब देखिए यहाँ पे सवाल में ना सिर्फ डिस्काउंट बोला हुआ है, तो आप यहाँ पे देखेंगे डिस्काउंट दोनों तरफ है, डेबिट में भी क्रेडिट में भी। जो डेबिट के अंदर डिस्काउंट है ना, दैट इज आपने डिस्काउंट किसी को दिया है, और जो क्रेडिट में आपने लिया है, तो डेबिट वाले डिस्काउंट को हम लिख देंगे पी एंड एल में। मैं यहां से यहां तक पार्ट छोड़ देता हूं ट्रेडिंग का, इसके नीचे पी एंड एल है तो टू डिस्काउंट, सर डिस्काउंट कितने का है? डिस्काउंट है 425 का, सिर्फ डेबिट में ही नहीं आएगा, ये क्रेडिट में भी आएगा, बाय डिस्काउंट, और ये हमारा एट हंड्रेड रुपीज। इसके बाद डेटर एंड क्रेडिटर है, तो सर जो डेबिट में है डेटर और जो क्रेडिट में है क्रेडिटर, तो पहले मैं क्रेडिटर लिख दूं। सर क्रेडिटर कितने का है? क्रेडिटर हमारा गिवन है पच्चीस हजार। डेटर भी लिख देता हूं मैं यहां पे, ऑल्दो लिख देता हूं, नीचे लिख देता हूं बाय डेटर, बाद में इसे ऊपर कर देंगे। बाय मैंने क्यों लिख दिया, बाय तो आएगा ही नहीं, सिर्फ डेटर, बाद में इसे ऊपर शिफ्ट कर दूंगा। सर डेटर है हमारा कितने का, पैंतालीस हजार, बाद में ऊपर करेंगे इसको। सैलरी देता है seven five five zero to salary seven five five zero. देखो जैसे मैं क्वेश्चन कर रहा हूं ना, मुझे एक टेंशन हो रही है कि यार किस पे एडजस्टमेंट है किस पे नहीं है। इस टेंशन को दूर करने के लिए पहले ना एक बार एडजस्टमेंट थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं फटाफट। सर क्लोजिंग स्टॉक पे है, डाउटफुल डेट्स पे है, ठीक है, इसे भी अंदर लिखना था बाहर लिख दिया। प्लांट एंड मशीनरी पे भी है, और पर्सनल यूज एडिशन ये किसकी बात कर रहा है, परचेज के ऊपर भी है, goods taken by the proprietor, purchase furniture के ऊपर भी है सर। सितंबर को मैनेजमेंट ने डिसाइड किया हमारा बैलेंस मशीन के ऊपर भी है। तो ओवरऑल आइडिया लग गया सर, इसके ऊपर तो नहीं है सैलरी के ऊपर। तो इसको हम पिछहत्तर सौ कहाँ लिख देंगे सर, ये थोड़ा गैप कम कर दूंगा मैं, और मैं यहाँ लिखने वाला हूँ टू सैलरी सर पिछहत्तर सौ पचास का, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग वेजेस पे भी नहीं है दस हजार, तो मैं टू साइड में परचेज के नीचे लिखूंगा मैन्युफैक्चरिंग वेजेस, शॉर्ट फॉर्म लिख दिया, थोड़ा डब्ल्यू कर दिया वेजेस। कैरेज आउटवर्ड बारह सौ, तो आउटवर्ड पी एंड एल का पार्ट होता है बारह सौ रुपए। कैरेज आउटवर्ड के बाद प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, अब ये वाला बताइए प्रोविजन फॉर डाउटफुल कहाँ जाएगा, कहाँ गिवन है पहले तो ये चेक करो ट्रायल में। अब ट्रायल में लिखा था तो कहाँ लिखते हैं, क्रेडिट साइड बाय प्रोविजन। कितने रुपए सर, पाँच सौ पच्चीस। रेंट रेट्स एंड टैक्सेस दस हजार रुपए, इस पे भी कोई एडजस्टमेंट था ही नहीं, लाइबिलिटी थोड़ी है। अच्छा लिख दिया मैंने लाइबिलिटी में पाँच सौ पच्चीस है ना।
ठीक है। रेंट रेट टैक्सेस कितने का है सर? दस हजार। सर इसके बाद गिवन एडवर्टीजमेंट दो हजार, एक इस पे एडजस्टमेंट करेंगे। भैया आवाज पीछे से नहीं आनी चाहिए। दो हजार। इसके बाद एडवर्टीजमेंट के बाद है cash sixty nine hundred rupees, that is also assets है, तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ना सर्कल लगा लेता हूँ, स्टार लगा लेता हूँ, बाद में लिख लेंगे, कोई बात नहीं, जब मैं इस क्वेश्चन को हटाऊंगा तो फिर पीछे लिख लूंगा, ठीक है ना। अब एडजस्टमेंट कहता है क्लोजिंग स्टॉक है, तो सर क्लोजिंग स्टॉक तो यहाँ आ जाएगा, एडजस्टमेंट फटाफट कर लेते हैं तो बाय साइड में आ जाएगा, बाय क्लोजिंग स्टॉक कितने रुपए का, चौंतीस हजार दो सौ बीस, चौंतीस दो सौ बीस, एक क्लोजिंग स्टॉक यहाँ पे भी आ जाएगा। अब मैं थोड़ा सा क्वेश्चन को शिफ्ट कर देता हूँ, मतलब कहाँ शिफ्ट करें इसको, छोटा कर देते हैं क्वेश्चन को, ऑल्दो आपको दिख गया होगा ये, ठीक है। डेटर भी दोबारा लिख लेंगे और क्लोजिंग स्टॉक भी। सबसे पहले लिख लेते हैं closing stock, closing stock thirty four two two zero. इसके बाद अगला पॉइंट आ जाता है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, तो पहले डेटर लिख लेते हैं। सर डेटर कितने का, डेटर पैंतालीस हजार माइनस पीएफडी। अब कहता है कितने परसेंट है ये, परसेंटेज ना देके इसने अमाउंट दे दिया पांच सौ रुपये। तो अब इस पीएफडी को हम इधर दिखा देते हैं। बुक वाले कुछ अलग ही करते हैं, बुक वाले पता है क्या करते हैं, इस पांच सौ में से ना कभी इधर माइनस कर देंगे वो, कभी इधर कर देंगे, तो थोड़ा बच्चा ना कंफ्यूज हो जाता है, सर डेबिट में माइनस करें कि क्रेडिट में, एक जगह बताओ ना वहीं कर लेंगे हम। तो इसका मैंने सिंपल सा सोल्यूशन निकाला कि जो भी ट्रायल बैलेंस में दे रखा है ना उसे क्रेडिट में लिखो, जो एडजस्टमेंट में उसे कहाँ लिख दो, डेबिट में। सीधी सी कहानी है। आप बुक में देखोगे कई बार वो ट्रायल वाला पीएफडी ना इधर ले रहा होगा, कई बार ट्रायल वाला पीएफडी इधर ले रहा होगा, लेकिन मैंने सिंपल सिंपल सा बोला जो ट्रायल वाला इधर लिखो इधर, सर आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, वो टोटलिंग में ऑटोमेटिकली एडजस्टमेंट लग जाएगा, उसकी चिंता करनी ही नहीं है आपने। Sir depreciation plant and machinery बाद में देखेंगे अभी। The proprietor has taken goods पांच हजार रुपए। प्रोप्राइटर कहता है कि भैया हमने पांच हजार रुपए का गुड्स टेकन किया है पर्सनल यूज के लिए, एडिशनल डिस्ट्रीब्यूशन गुड्स वर्थ हजार रुपए। दो चीजें हैं। तो सर सबसे पहले प्रोप्राइटर यूज कर रहा है तो ड्राइंग कितने का, पांच हजार रुपए का। तो आपको बताया था एक गुड्स यूज वाला एडजस्टमेंट, दूसरा कैपिटल में से माइनस हो जाएगा एज अ ड्राइंग।
पांच हजार। और एक बताया था फ्री सैंपल है, वो भी माइनस हो जाएगा। कितने रुपए हैं? एक हजार रुपए। इसकी डबल एंट्री यहां जाएगी। टू एडवर्टीजमेंट कर दो या फिर फ्री सैंपल कर दो, आपकी इच्छा है, दोनों में से कोई भी शब्द का इस्तेमाल कर सकते हो, कोई मार्क्स नहीं कटने वाला इसके अंदर। इधर हटा देते हैं फिर, इसका टोटल सीधा यहां चलेगा। आगे देखा जाए तो क्या कहता है sir, purchase of furniture 920 pass through the purchase book. इसका मतलब क्या है, हमने कोई परचेज फर्नीचर खरीद लिया और इसको मैंने एंट्री कहां कर दिया, परचेज बुक के अंदर। तो इसका मतलब मेरा फर्नीचर जो लिखा हुआ है मैंने कितने का खरीदा है, 920 का, has been pass through the purchase book. तो परचेज गलत लिखा हुआ है यहाँ पे, जो ये परचेज लिखा हुआ है ना सर, ये गलत लिखा हुआ है। सर क्या गलती है इस परचेज के अंदर? इस परचेज के अंदर हमारा फर्नीचर भी जुड़ा हुआ है। हम बात करें ना, इस परचेज के अंदर हमारा एक फर्नीचर जुड़ा हुआ है, तो मैं क्या करूंगा, यहां से माइनस कर दूंगा फर्नीचर, कितने रुपए का, 900, और दूसरा इस फर्नीचर में ऐड कर देंगे फर्नीचर 920, यानी जो अब हमारा परचेज होने वाला है कितने का होने वाला है, उनतीस सौ, यानी 2920 रुपए। सिंपल सी बात समझ में आई। पहले ये सर एडजस्टमेंट को देखो। अब बात करते हैं सर, यहाँ ना फर्नीचर पे डेप्रीशिएशन है ही नहीं। जब फर्नीचर पे यहाँ डेप्रीशिएशन नहीं है तो कोई टेंशन वाली बात भी नहीं है, जैसे हमने करना था नॉर्मली कर लिया। अभी इसकी जर्नल भी करेंगे क्योंकि हम ना एग्जामिनर का ना थोड़ा सा पेपर बनाने का ट्रेंड चेंज हो चुका है, तो हम उसके हिसाब से अभी सभी का जर्नल एंट्री भी कर लेंगे ताकि अगर क्वेश्चन में आता है तो कुछ भी पूछ ले हम जवाब दे पाए उसका। अगला पॉइंट कहता है मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि भैया हम जो है ना मशीनरी, जो मशीनरी है उसकी वैल्यू पिछहत्तर हजार रुपए होनी चाहिए हमारे हिसाब से, लेकिन हम तो बोल रहे हैं कितना है सर, अठहत्तर, यानी रीवैल्यूएशन की वजह से मेरे एसेट्स की वैल्यू डाउन हो गई। कितने रुपए का डाउन हो गया सर, तीन हजार, तो ये नुकसान है। तो मैंने एक रीवैल्यूएशन एसेट्स वाला आपको एडजस्टमेंट कराया था, याद हो, तो उसमें मैंने बताया था कि अगर बढ़ता है तो क्या ट्रीटमेंट है, घटता है तो क्या ट्रीटमेंट है। अगर आपका बढ़ जाता था तो हम रिजर्व क्रिएट कर लेते थे, किधर, लाइबिलिटी साइड में, और घट जाता था तो पी एंड एल के डेबिट में दिखा देते थे। तो यहां पे हमारा प्लांट एंड मशीनरी रीवैल्यूएशन हुआ है, कितने रुपए का नुकसान हो गया बीच में, तीन हजार का। अब जो प्लांट एंड मशीनरी यहां सेवेंटी एट लिखा है सर, लिखने का कोई मतलब नहीं बनता आपका। आपको यहां पे जो प्लांट एंड मशीनरी लिखना पड़ेगा ना, वो नई वाली वैल्यू दिखाना पड़ेगा, दैट इज सेवेंटी फाइव। डेप्रीशिएशन कहता है टेन परसेंट, इसके ऊपर माइनस करेंगे डेप्रीशिएशन सर आप कितने, सात सौ पचास, और ये डेप्रीशिएशन आपका इधर आ जाएगा, टू डेप्रीशिएशन सात सौ पचास। पहले आप ये देख लीजिए एक बार, ये देखिए एडजस्टमेंट, कल से रेगुलर क्लास होगी। बच्चे पूछ रहे हैं कब से होगी, कल से होगी, मैं अभी टाइमिंग बता दूंगा। कल की टाइमिंग ग्यारह बजे है सुबह की। अच्छा सेवन सही, पिचहत्तर सौ, एक जीरो और लगे है ना, चलिए कोई दिक्कत नहीं। एक कैश का बैलेंस लिखना छोड़ दिया था हमने, दैट इज कैश का बैलेंस है सिक्सटी नाइन हंड्रेड। किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत है क्या यहां तक? नहीं। फटाफट से एडजस्टमेंट कर लेते हैं। साठ हजार माइनस सात सौ पचास माइनस पांच हजार माइनस एक हजार माइनस नौ सौ बीस, ये आ गया फिफ्टी टू, ये आ गया one twenty six, one twenty six plus में चौंतीस दो सौ बीस, टू फाइव जीरो नहीं, one twenty six three four two two zero, one six zero two two zero, one six zero two two zero, one six zero two two zero, to GP. Sir GP की बात कर रहे थे, जीपी माइनस कर लेते हैं ना, तीस हजार बावन तीन सौ तीस, चेक करिएगा जीपी, सड़सठ आठ सौ नब्बे, बाई साइड में आ जाएगा जीपी सड़सठ आठ सौ नब्बे। सर यहां से क्या निकालोगे, एनपी निकाल लेंगे यहां से जी, सड़सठ आठ सौ नब्बे प्लस आठ सौ प्लस पांच सौ पच्चीस, ये आ गया sir sixty nine two one five, sixty nine two one five. Sir इसके बाद क्या आएगा यहाँ पे, टू एनपी, एनपी माइनस करते हैं चार सौ पच्चीस, पिचहत्तर पचास, बारह सौ, दस हजार, दो हजार, पाँच सौ, एक हजार, छत्तीस जीरो चालीस, चेक करिए एनपी, तो यही आ जाएगा यहाँ पे प्लस एनपी, यही है ना थर्टी सिक्स। अब एक चीज नोटिस करना, आपके पास बुक है जिनके पास आंसर में देखना पीएफडी ऐसे नहीं किया होगा उन्होंने, पीएफडी उसने कुछ और कर रखा है, लेकिन आंसर नेट प्रॉफिट सेम आएगा, तो उसमें घबराने की जरूरत नहीं है। मैं हर बार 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 रिपीट करता हूं, लेकिन बच्चे बार बार पूछ लेते हैं ये क्वेश्चन, इसलिए बोल रहा हूं। माइनस पांच हजार, एक इकतीस जीरो चालीस, प्लस पच्चीस हजार। बैलेंस शीट का टोटल चेक करिए, एक छप्पन जीरो चालीस, एक छप्पन जीरो चालीस, क्या यही टोटल है? क्वेश्चन को हटा देते हैं अब। बैलेंस शीट का टोटल चेक करिए, पैंतालीस, चौवालीस, चौवालीस। मैंने भाई तीन बार पूछ लिया, टोटल बताइए। ठीक है, अब इसकी जनरल एंट्री की बात करते हैं। सर सेम है, कहां से अभी क्लास का टाइमिंग का देख लेते हैं। अब जर्नल एंट्री देखो, मैं नए पेज पे चलता हूं। कल रजिस्टर चेक करेंगे ऑफलाइन वाले बच्चों के सारे क्वेश्चन के। देखिए आज क्वेश्चन देंगे, कल देखते हैं, अभी उस पर बाद में बात करते हैं कैसे क्या है नहीं है। अब ना एडजस्टमेंट कहता है क्वेश्चन की, इसमें क्या कह रखा था क्वेश्चन ने नीचे कि prepare profit and loss account and balance sheet, वो तो हम बना चुके हैं। एंड कहते मैंने कह दिया also Pass journal, also pass journal. तो जर्नल एंट्री जो इसके अंदर होता है ना, इनका कभी भी जर्नल एंट्री पास नहीं होता, क्योंकि जर्नल एंट्री पास हुआ था, फिर लेजर बना और फिर वहाँ से उठ के आया यहाँ ट्रायल में, तो इसका जर्नल एंट्री पास हो ही चुका है। ये वो आइटम है जिसका जर्नल नहीं हुआ, लेजर भी नहीं हुआ और ट्रायल बैलेंस के अंदर भी नहीं गया, तभी तो ट्रायल बैलेंस के बाहर ही है। तो जर्नल एंट्री सिर्फ इसका पास होगा। एक बात आपको ध्यान रखना, एग्जाम में जर्नल एंट्री इसका विदाउट gst विद gst वो सारी बातें कर लेंगे हम। क्लोजिंग स्टॉक का क्या होगा सर? पहला journal entry sir closing stock का, क्लोजिंग स्टॉक कहाँ जाता है? ट्रेडिंग में जाता है ना, और ट्रेडिंग के जाता है बाय साइड में, ट्रेडिंग के बाय साइड में जाता है। तो आप एक चीज ध्यान रखिएगा, जर्नल एंट्री अगर कोई दिक्कत आती है ना तो कई बार अकाउंट से भी आप थोड़ा सा दिमाग लगा सकते हैं। जैसे बाय में क्या है हमारा क्लोजिंग स्टॉक, तो बाय वाले को आप डेबिट में लिखेंगे हमेशा और टू वाले को हमेशा लिखेंगे क्रेडिट में। तो मैं इसकी एंट्री करने वाला हूं closing stock to trading, to trading. और याद रखिएगा बैलेंस शीट के अंदर जो जाता है ना उसकी कभी जर्नल एंट्री नहीं होती, जो पी एंड एल के अंदर होगा उसी की जर्नल एंट्री होगी ऑलवेज। तो पहली एंट्री हमने डन कर दिया, जो कि अमाउंट तो वही रहने वाला है। किसी को दिक्कत? चौंतीस दो सौ बीस। अगले पॉइंट की बात करते हैं sir, next point number two देखिए। Point number two, provision for doubtful keep five percent. तो डेट प्रोविजन फॉर डाउटफुल की वजह से हमेशा याद रखिएगा डेटर में से माइनस हालाँकि कर देते हैं हम, लेकिन नॉर्मली डेटर पे फर्क नहीं पड़ता है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। डेटर में से हम माइनस कर देते हैं लेकिन डेटर पे फर्क नहीं पड़ता है। तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स की एंट्री क्या करोगे सर आप? प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स की एंट्री, वैसे यहाँ डेटर से इंपैक्ट में हम लेंगे तो खर्चा एक तरीके से हमारा, यानी डेटर एसेट्स है, डेटर क्या हो रहा है हमारा, कम हो रहा है ना, तो इसकी एंट्री हो जाएगी हमारी, डेटर को कम करेंगे हम तो डेटर हो जाएगा क्या हमारा, क्रेडिट हो जाएगा, टू में हो जाएगा। अगर आपका डेटर कम होता है तो डेटर क्या होगा, क्रेडिट होगा। और पीएफडी कहाँ चले जाता है, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में चला जाता है। बड़ी सिंपल सी बात है, पीएफडी यानी एज अ पीएफडी को आप खर्चा मान लेते हो और डेटर को आप रिड्यूस कर देते हो, तो ऐसे ही एंट्री कर देंगे हम, provision for doubtful debt to debtor. हालाँकि आपने ट्वेल्थ क्लास में ये एंट्री नहीं करी होगी, रिवैल्यूएशन में जाता था वहाँ पे, तो वो एंट्री यहाँ नहीं करेंगे हम। सर जो भी एडजस्टमेंट से निकल के आया, जैसे हमारा है सेवेंटी फाइव हंड्रेड, तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड। तीसरा नहीं पाँच सौ आया था ना, सेवेंटी फाइव हंड्रेड तो मशीनरी का आया था, पाँच सौ रुपए। तीसरा depreciation plant and machinery ten percent, पिछहत्तर सौ आया था, तो depreciation debit to plant and machinery, to plant and machinery seventy five hundred. Sir depreciation debit क्यों? डेप्रीशिएशन खर्चा है डेबिट, प्लांट एंड मशीनरी घट जाएगा क्रेडिट हो जाएगा। लेकिन प्लांट एंड मशीनरी, चलो आगे देखेंगे, अगले पॉइंट को देखते हैं। प्रोप्राइटर ने गुड्स टेकन कर लिया, तो sir drawing account debit, drawing account debit कितने? अच्छा ड्राइंग अकाउंट डेबिट। और एक और, एक और पॉइंट इसने क्या करा था, रिडम्पशन फ्री सैंपल, और टू में क्या लिखें सर, टू में परचेज। मैंने बताया था जब कभी भी गुड्स यूज होगा ना तो एक ही कहानी आएगी परचेज। सर इसका बीइंग क्या होगा, जो एडजस्टमेंट है वही बीइंग होगा, जैसे कि क्लोजिंग स्टॉक, और इसका बीइंग हो जाएगा provision made on the debtor, इसका depreciation charge on plant and machinery, free goods use by the proprietor and the distributed as a free sample. तो ये कितने का है? और, और ये चौथी पांचवी एंट्री, पांचवी एंट्री क्या कहता है, purchase furniture include in the purchase book. तो सर परचेज को कम करो और फर्नीचर को बढ़ाओ, तो एंट्री होगा फर्नीचर अकाउंट टू परचेज नौ सौ बीस रुपए, नौ सौ बीस रुपए। चलिए अगले पॉइंट की बात करते हैं, छह नंबर। अगला कहता है कि रिवैल्यूएशन हुआ एसेट्स, रिवैल्यूएशन की वजह से आपको नुकसान हुआ तो रिवैल्यूएशन डेबिट, और टू किस पे नुकसान हुआ, प्लांट एंड कितने रुपए का, बस ये जर्नल एंट्री हो गया इसका। तो मैं दो से तीन क्वेश्चन बताऊँगा जर्नल एंट्री वाले। हालाँकि तो आपने क्वेश्चन देखा कि इसके अंदर पहले हमने पूरा क्वेश्चन कर लिया, अब पूरा क्वेश्चन करने के बाद फिर हमने इसका क्या देख लिया सर, जर्नल एंट्री। तो एग्जामिनर का पॉइंट देखिए, कभी भी ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा कि आपसे ट्रेडिंग अकाउंट बनवाए, पी एंड एल और जर्नल एंट्री भी। हो सकता है एग्जामिनर क्या कर दे, ये पूरा क्वेश्चन देगा और इसमें से उसने बना दिए कितने, दस पॉइंट, दस नंबर का क्वेश्चन दिया, इसमें से बनाया उसने दस पॉइंट। दस पॉइंट क्या बनाया कि नेट प्रॉफिट बताइए, जीपी बताइए, केस स्टडी टाइप का, केस पॉइंट नंबर वन एक नंबर का, नेट प्रॉफिट बताइए, जीपी बताइए, आप प्लांट एंड मशीनरी पे आफ्टर डिप्रिसिएशन वैल्यू बताइए, जो कि हमारा क्या आ रहा है सड़सठ सौ पचास। यानी आपको क्वेश्चन तो सॉल्व करना ही पड़ेगा, क्योंकि आपसे एनपी पूछ लिया उसने तो भैया एनपी कैसे निकालेंगे।
सॉल्व करना पड़ेगा। जीपी कैसे निकालेंगे? सॉल्व करना पड़ेगा। तीन क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन पूछ लेगा एडजस्टमेंट क्या होगा। ऐसे तरीके से दस क्वेश्चन पूछ लिए, दस नंबर में पाँच नंबर की पाँच क्वेश्चन दे दिए और उसके बोले जर्नल एंट्री करके दिखाइए। तो आपके देख रहे हो पूरा सवाल ही चेंज हो गया। ना तो आपको ट्रेडिंग बनाना है, ना तो पी एंड एल बनाना है, कुछ नहीं बनाना। final account आएगा, पेपर में आएगा। हम तो कौन से प्रैक्टिस कर रहे हैं सर, इस वे में प्रैक्टिस कर रहे हैं, और पेपर में पता चला यार एमसीक्यू आ गया ये तो। और दूसरा कुछ पार्ट क्या आ गया, जर्नल एंट्री का। तो वहाँ पे हमारा क्या होता है, हम ये सोचते हैं कि पेपर टफ आ गया, टफ नहीं आ गया, एग्जामिनर ने थोड़ा सा ट्रेंड चेंज किया है। तो अब आपको ना उस ट्रेंड के हिसाब से मैं बताता जाऊँगा कि भैया इस क्वेश्चन के अंदर ऐसे सवाल में क्या-क्या पूछा जा सकता है, क्योंकि मैंने जो लास्ट टाइम का पेपर था ना कॉर्पोरेट अकाउंट में, वहाँ भी final account है, उनमें ये पूरा अकाउंट ही नहीं पूछा, वहाँ पे पूछ लिया उनसे रिलेटेड सिर्फ एमसीक्यू। तो इसलिए हर चीज को आप फैक्ट मान के चलेंगे और किताब को अच्छे से पढ़ेंगे, किताब के अच्छे से क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे, इस बात का ध्यान रखना है। सिर्फ एक चीज पे डिपेंडेंट होके जाओगे ना तो पेपर हो सकता है कि पेपर का पैटर्न वही रहे जो कि पहले चलता आया था final account में, तो कोई दिक्कत नहीं है सर। लेकिन जहाँ पेपर का पैटर्न बदला ना तो रिजल्ट ये होता है, बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं उसमें फेल हो जाते हैं। तो मैं ये नहीं चाहता आप सारी चीजें करके चलना है आपको। प्लांट एंड मशीनरी का आ, अगर क्योंकि वैल्यूएशन होके इसने बोल दिया था पिछहत्तर हो गया, तो रिवैल्यूएशन वाली वैल्यू लिखी है मैंने, ये मैंने तीन हजार वहाँ घटाने की बजाय मैंने डायरेक्टली पिछहत्तर कर दिया उसको, नहीं तो होना ये था अठहत्तर, फिर पहले माइनस तीन बचता पिछहत्तर और पिछहत्तर पे टेन परसेंट का डेप लगाते हैं। मैं स्पेस बचाने के लिए मैंने ऐसा कर लिया है। कोई दिक्कत? फटाफट से नोट कर लीजिए।